नमस्कार, मैं हूं सतीश कौशिक, एक्टर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और आपका चहेता हास्य कलाकार। मेरा नाम है कैलेंडर, मैं तो चला किचन के अंदर, और आप मुझे देख रहे हैं eye India पर। देखते रहिए eye India.
तीन करोड़ के लिए 4 साल से बंद ट्रामा अब होगा चालू। AKHILESH के अरमानों को योगी ने लगाए पंख, अब कईयों की बच सकेगी जान।
सदी का सबसे खराब साल 2020 गुजरने से पहले सीतापुर को आदर्श तहसील महोली भवन के शुभारंभ का तोहफा दे गया और 4 साल से चालू होने की राह देख रहे सीतापुर के ट्रामा सेंटर का रास्ता खुल गया। अब गंभीर रोगियों को इलाज के लिए लखनऊ तक भागदौड़ नहीं करनी पड़ेगी। ये सुविधा उन्हें अपने सीतापुर शहर के ट्रामा सेंटर पर मिलेगी। यहाँ के नवनिर्मित ट्रामा सेंटर को चालू कराने के लिए योगी सरकार ने 3 करोड़ से ज्यादा का बजट जारी कर दिया है। इस बजट से ट्रामा सेंटर के लिए आधुनिक उपकरण की खरीद हो सकेगी। सीतापुर में गंभीर रोगियों को फौरी तौर पर इलाज की कोई सुविधा नहीं है। इसके अभाव में रोजाना 15 से 20 गंभीर मरीज लखनऊ रेफर होते हैं। कई बार मरीजों की जान भी चली जाती है। सीतापुर से होकर प्रदेश से देश की राजधानी को जोड़ने वाला 100 किलोमीटर से भी ज्यादा दूरी का एन एच ट्वेंटी फोर भी गुजरा है, जिस पर अक्सर दुर्घटनाएं होती रहती हैं और हेड इंजरी होने पर उन्हें करीब 90 किलोमीटर दूर लखनऊ ट्रामा सेंटर ले जाने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं बचता है। इसे देखते हुए तत्कालीन AKHILESH सरकार में 19 सितंबर 2016 को शहर से सटे खैराबाद इलाके के जमैयतपुर में 2 करोड़ 32 लाख की लागत से ट्रामा सेंटर के लोकार्पण की रस्में भी निभा दी गई थीं। करीब 4 बरस से यह भवन बनकर तैयार खड़ा था। तब से यहाँ की जनता इसे चालू होने की राह तक रही है, मगर वो चालू नहीं हो पाया। इसे चालू कराने को लेकर सदर से भाजपा विधायक राकेश राठौर और सपा से पूर्व विधायक राधेश्याम जायसवाल ने भी काफी प्रयास किए।
राष्ट्रीय अध्यक्ष AKHILESH यादव जी जब हमारे मुख्यमंत्री थे तो हमारी मांग पर उन्होंने ट्रामा सेंटर, इनका पैसा भी रिलीज किया गया था, जो बनके तैयार है।
अपेक्षा की जा रही है। कई बार हम मिल चुके हैं, जिला अधिकारी को लिखित में भी दिया है कि इनको चालू कराया जाए। ये द्वेष भावना से ये सरकार नहीं चाहती है कि जनता का हित हो।
बिल्कुल शुरुआत में विधायक बनते ही सबसे पहला काम यही किया था। जी हाँ, सबसे विधायक बनते ही 2017 में सबसे पहला काम ट्रामा सेंटर के लिए किया था। वो आश्वासन तो बहुत से मिले, देख लिया जाएगा, आश्वासन बहुत से मिले।
लेकिन सरकार ने उन्हें कोई तवज्जो नहीं दी। ट्रामा सेंटर के अभाव में हर रोज सड़क हादसे में जख्मी दर्जनों लोग लखनऊ रेफर किए जाते हैं। कभी कभार तो लखनऊ पहुंचने से पहले गंभीर रोगियों की सांसें टूट जाती हैं। ट्रामा सेंटर के मुद्दे को eye india द्वारा प्रमुखता से उठाए जाने के बाद अब योगी सरकार ने ट्रामा सेंटर के लिए तकरीबन तीन करोड़ एक लाख अट्ठासी हजार अट्ठावन रुपए का बजट रिलीज कर दिया है। अवमुक्त बजट से ट्रामा सेंटर में अत्याधुनिक उपकरणों की खरीद तो होगी, साथ ही वहां की साज सज्जा भी हो सकेगी। ऐसे में एक बार फिर से ट्रामा सेंटर के चालू होने की कवायद शुरू हो गई है। उम्मीद है कि जल्द ही यहां के ट्रामा सेंटर में चिकित्सीय व मेडिकल स्टाफ की तैनाती कर उसे चालू कराया जाएगा और 2021 में आपको अपने शहर में आपका अपना ट्रामा सेंटर हो जाएगा।
नमस्कार, मैं हूं सतीश कौशिक, एक्टर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और आपका चहेता हास्य कलाकार। मेरा नाम है कैलेंडर, मैं तो चला किचन के अंदर, और आप मुझे देख रहे हैं eye India पर। देखते रहिए eye India.
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.